हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग स्नो लैंड को दिखाने से होती है, जहां पर साओ स्नो किंग से पूछता है, तुम्हें रे के बारे में कैसे पता चला? जिस पर स्नो किंग कहती है कि मैं किसी का भी माइंड रीड कर सकती हूँ। साथ ही में साओ को यहाँ पर यह भी पता चलता है कि छोटा साओ सिर्फ और सिर्फ स्नो किंग का बनाया हुआ एक पपेट है। स्नो किंग कहती है कि हाय ये इंसान और उनके इमोशंस, इनके साथ खेलना कितना आसान है। और फिर एकदम से स्नो किंग साओ पर बर्फ से अटैक कर देती है, जिससे बेचारा साओ उनके अंदर फंस जाता है। उसकी हालत बहुत ज्यादा बुरी हो गई थी, वो एकदम मरने जैसा हो गया था और कहता है कि अब बस बहुत हुआ, ये काफी लंबा और काफी बुरा नाइटमेयर है मेरे लिए, जिसमें मेरी सारी गार्डियन स्पिरिट फ्रीज हो गई। जिसे देखकर स्नो किंग कहती है कि तुम इंसान कितने ज्यादा वीक होते हो, तुम्हारी वल्नरेबिलिटी को एक्सप्लॉइट करना तो काफी आसान होता है। जिसे सुनकर साओ कहता है कि अगर तुम मेरा माइंड रीड कर सकती हो तो तुम्हें पता ही होगा कि मैं किस टाइप का इंसान हूँ, इसलिए जल्दी मुझे ख़त्म कर दो, वरना मैं तुम्हें ख़त्म करने में देर नहीं करूँगा। और ये बात स्नो किंग भी काफी अच्छे से जानती थी और इसलिए वो स्नो का ड्रैगन बनाकर साओ पर अटैक कर देती है और इसके कारण वहां पर बहुत बड़ा धमाका होता है, सब तरफ धुआं ही धुआं फैल जाता है। लेकिन जब धुआं सेटल होता है तो साओ अभी भी सही सलामत था। लेकिन कैसे? दरअसल स्नो किंग के बनाए हुए स्नो पपेट ने उसे बचा लिया था, जिसे देखकर साओ और स्नो किंग दोनों ही चौंक जाते हैं कि भाई ये कौन है। मगर तभी रिवील होता है कि साओ को बचाने वाला और कोई नहीं बल्कि उसकी पांचवी गार्डियन स्पिरिट शू हैंग होता है, जो कि स्टार्टिंग में ही छोटे साओ के साथ जुड़ चुका था। तो वहीं शू हैंग के आते ही साओ की भी सारी पावर्स वापस आ जाती है। अब ये सब देखकर स्नो किंग तुरंत शू हैंग पर अटैक करके उसको फ्लावर जैसे दिखने वाले बर्फ के स्ट्रक्चर में कैद कर देती है और उसे लग रहा था कि शू हैंग तो इससे बाहर नहीं निकल पाएगा और इसलिए वो वहां से जाने लगती है। मगर शू हैंग बहुत ही ज्यादा पावरफुल होता है, वो उस स्ट्रक्चर को तोड़कर स्नो किंग पर अटैक कर देता है और कहता है कि मेरे साथ हेल फायर भी है, जिसके सामने तुम्हारी बर्फ कोई मायने नहीं रखती। अब इसके जवाब में स्नो किंग ढेर सारे भेड़ियों को समन करती है और शू हैंग पर अटैक करने के लिए ऑर्डर देती है। लेकिन शू हैंग भी कुछ कम नहीं होता है, वो एक एक करके सारे भेड़ियों को खत्म करता जाता है। मगर भेड़ियों की तादाद बढ़ती जा रही थी और इसीलिए वो व्हाइट ड्रैगन स्पेल का यूज करके एक साथ सारे भेड़ियों को धमाधम धमाधम उड़ा देता है, सबको ठिकाने लगा देता है। और ये देखकर स्नो किंग को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है, वो भी इतना कि वो अपने ह्यूमन फॉर्म को छोड़कर अपने असली रूप यानी आठ सर वाले एकदम डेंजरस ड्रैगन के रूप में अपीयर होती है, जिसे देखकर शू हैंग हंसते हुए कहता है ओ, तो स्नो किंग एक बड़े कीड़े जैसी है। छी छी छी, नाली की कीड़ी। ये सुनकर स्नो किंग उसके ऊपर बर्फ से अटैक कर देती है, लेकिन शू हैंग काफी आसानी से बच जाता है और कहता है कि अब क्योंकि तुम्हारे इतने सारे सर हैं तो मुझे भी थोड़ी हेल्प तो लेनी होगी ना, क्यों कीड़ी, सही कह रहा हूँ कि नहीं? बस इतना कहते ही वो अपनी पावर्स का यूज करके साओ की बाकी की चारों गार्डियन स्पिरिट को स्नो किंग की पावर से आजाद कर देता है। और जैसे ही वे लोग वहाँ पर पहुँचते हैं तो वो एक एक कर कर कहने लगते हैं, हम शू हैंग को सारा मजा अकेले तो नहीं लूटने देंगे, हम एक एक करके स्नो किंग के सारे सर को धड़ से अलग करेंगे, जिसमें काफी मजा आएगा, क्यों बंधु? अब उन सब के जोश को देखकर साओ कहता है कि ये हुई ना बात, अब खेलने में और मजा आएगा। जिसके बाद हम वाइड एंगल से नजारा देखते हैं। एक तरफ साओ की पांचों गार्डियन स्पिरिट खड़ी थी तो दूसरी तरफ आठ सर वाली स्नो किंग। ढंटा ना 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 ढंटा ना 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 ढन ढन ढिश। तभी एकदम से स्नो किंग उन सभी पर अपने बर्फ से अटैक कर देती है, जिससे सारी की सारी गार्डियन स्पिरिट बाल बाल बचती है। और शूचू तो जमने ही वाला था, लेकिन सही टाइम पर वो अपनी हेल फायर का यूज करके बच जाता है। अब ये देखकर साओ सभी गार्डियन स्पिरिट से कहता है कि जनरल्स, आप सभी लोग अपने अपने कामों में माहिर हैं, लेकिन ये मत भूलना कि हम एक आर्मी हैं। जिसके बाद वो कहता है, शूचू और डियान तुम लेफ्ट साइड से अटैक करना, Raju number one, Raju number two तुम राइट साइड से अटैक करना। और आगे वो शू हैंग से कहता है कि तुम फ्रंट साइड से अटैक करना, मैं तुम्हारे साथ हूँ, आज हम इस स्नो किंग को खत्म करके रहेंगे। जिस पर सारी गार्डियन स्पिरिट के साथ शू हैंग कहता है कि हम आपको निराश नहीं करेंगे मास्टर। और फिर इसके बाद फाइट शुरू होती है। शूचू डियान को अपनी गदा की मदद से पूरी ताकत से आगे फेंकता है, जो स्नो किंग के एक सर के साथ दूसरी तरफ क्रैश लैंड करता है। और जब वो मुड़कर देखता है तो वहाँ शूचू ने स्नो किंग के एक सर को पकड़ रखा था और अगले ही पल वो उसके सर को जोरदार गदा मारता है। तो दूसरी तरफ डियान मौके का फायदा उठाकर स्नो किंग के एक दूसरे सर को भी काट डालता है। इधर राजू नंबर एक अपनी रेड घोस्ट आर्मी का यूज करके स्नो किंग के दो सर को बिजी रखता है और उसी का फायदा उठाकर राजू नंबर दो हेल फायर का ड्रैगन बनाकर उसके दूसरे सर को पकड़ लेता है और फिर तुरंत बाद अपनी तलवार से उस सर को भी काट डालता है। तो इधर शू हैंग को अकेला देखकर स्नो किंग उसके ऊपर कोल्ड लेजर का यूज करता है, लेकिन शू हैंग अपनी ढाल का यूज करके उसे रोक लेता है। पर तभी दूसरा सर साइड से अटैक करने की कोशिश करता है तो साओ उस पर वार करके शू हैंग को बचा लेता है और वो कहता है कि सारे जनरल्स अपनी पूरी पावर का यूज कर रहे हैं तो उनका लीडर कैसे पीछे रह सकता है। तो अब इस डिस्ट्रक्शन का यूज करके शू हैंग तुरंत स्लैशर ब्लेड का यूज करता है, जिससे वो एक साथ स्नो किंग के दो सर को धड़ से अलग कर देता है।
अब बचे थे सिर्फ चार, जिसे देखकर साओ की गार्डियन स्पिरिट्स मजाक बनाने लगती हैं कि ये स्नो किंग तो हमारे सामने कुछ भी नहीं, ये जल्दी ही इतिहास बन जाएगा दोस्तों। अब ये सुनकर तो स्नो किंग के गुस्से का ठिकाना नहीं रहता है और इसीलिए वो अपने बाकी चारों सरों को जोड़कर एक खतरनाक ड्रैगन के रूप में अपीयर होती है और तुरंत वो एब्सोल्यूट फ्रीज का यूज करके उनके ऊपर अटैक कर देती है, जिससे शू हैंग अपनी शील्ड की मदद से रोक भी लेता है। और तभी राजू नंबर वन अपनी तलवार से स्नो किंग पर अटैक भी करता है, लेकिन उसका इस पर कोई भी असर नहीं होता है। यानी कि अब स्नो किंग की आउटर बॉडी काफी ज्यादा हार्ड हो चुकी है, उसे मारना बहुत मुश्किल है। इस तरफ शू हैंग भी कहता है कि मैं इस कोल्ड लेजर को ज्यादा देर तक रोक नहीं पाऊंगा, यह हमें हर्ट कर सकती है। अब इसका रास्ता तो साओ को ही निकालना था, इसीलिए साओ सभी गार्डियन स्पिरिट से कहता है कि तुम सब लोग अपनी अपनी पावर शू हैंग के वेपन में ट्रांसफर कर दो, उसी की फ्लेम स्नो किंग को खत्म कर सकती है। और जैसे ही मास्टर का ऑर्डर मिलता है, सारी गार्डियन स्पिरिट तुरंत शू हैंग के वेपन में अपनी पावर ट्रांसफर कर देती है। पावर ट्रांसफर होते ही वेपन हद से ज्यादा बड़ा और पावरफुल हो जाता है और बस ये होते ही वो तुरंत स्नो किंग की तरफ भागता है, जिसे देखकर स्नो किंग एक बार फिर उसके ऊपर कोल्ड लेजर से अटैक कर देती है, जिससे शू हैंग बचने की पूरी कोशिश करता है। और ये देखकर इधर साओ स्नो किंग के ऊपर एक छोटा सा अटैक करता है, जिससे स्नो किंग का ध्यान उसकी तरफ आ जाता है। और इसी मौके का फायदा उठाकर शू हैंग फुर्ती दिखाते हुए तुरंत अपने वेपन से स्नो किंग के ऊपर अटैक कर देता है, जिसके कारण वहाँ पर काफी बड़ा धमाका होता है। और जब आसपास का धुआं हटता है तो हम देखते हैं कि शू हैंग के अटैक के कारण वहां पर काफी बड़ा गड्ढा बन चुका था। और अब क्योंकि स्नो किंग बिल्कुल हारने की कगार पर थी, इसीलिए वो रे के रूप में साओ के सामने आती है और कहती है कि साओ प्लीज मुझे मत मारो, ये मैं हूँ रे। दरअसल स्नो किंग ने मेरी सोल खा ली थी, लेकिन अब मैं फाइनली आजाद हो गई हूँ, प्लीज मुझे मत मारना। जिसे सुनकर साओ एकदम दया के भाव से उसके पास आता है और कहता है कि मैं हमेशा सोचता था कि अगर रे सच में जिंदा होती तो जिंदगी काफी ज्यादा अलग हो जाती, शायद मैं एक डिफरेंट पर्सन होता, जैसा आज हूँ वैसा तो बिल्कुल भी नहीं। आज मैं फियरलेस हूँ, इसीलिए खतरनाक भी हूँ। जिसे सुनकर वो तो वापस बातों में फंसाने की कोशिश करती है कि साओ मुझे लियांग की याद आ रही है, मैं तुम्हारे साथ Rakshasa Street वापस जाना चाहती हूँ। जिस पर साओ कहता है कि अच्छा है कि मुझे पता है कि ये सब एक इल्यूजन के अलावा और कुछ नहीं, लेकिन फिर भी स्नो किंग मैं तुम्हें थैंक्स बोलना चाहता हूँ क्योंकि मुझे रे के साथ थोड़ा और टाइम बिताने का मौका मिला और वो भी सिर्फ तुम्हारी वजह से, और अब मेरा मन भर गया है, इसलिए अब तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए। जिसे सुनकर स्नो किंग जो कि रे के रूप में थी उसकी फटकर चार हो जाती है और वो साव से कहती है, अरे रुको रुको भाई, अरे थोड़ा सा रुको तो सही, अरे प्लीज प्लीज रुको तो सही, मुझे मत मारो, मैं जानती हूँ कि तुम एंशिएंट बिल्डिंग के ट्रेजर लैंड में जाना चाहते हो, मैं तुम्हें वहां पर ले जा सकती हूँ, प्लीज मुझे मत मारना। जिस पर साओ अपना वेपन नीचे मारकर गुस्से से कहता है कि जैसा कि मैंने पहले कहा था, जो मेरी फैमिली और फ्रेंड्स का मजाक उड़ाता है मैं उन्हें कभी जिंदा नहीं छोड़ता। और इतना कहते ही वो स्नो किंग पर वार कर देता है, जिससे स्नो किंग जलने लगती है। और इस दौरान स्नो किंग चीखते हुए कहती है कि साओ अगर मैं मारी गई तो बाकी के किंग्स तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। वो आगे भी कुछ कहने वाली थी कि साओ उसे हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देता है। राम नाम सत्य है। और फिर रे के कपड़ों का एक हिस्सा साओ के हाथों में आकर गिरता है, जिसे देखकर साओ कहता है कि कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं उन्हें भी देख लूंगा। तो दूसरी तरफ स्नो लैंड टूटने लगता है, जिसे देखकर शुएंग कहता है कि स्नो किंग के ना होने की वजह से स्नो लैंड भी अब डिस्ट्रॉय होने वाला है। तभी आसमान से बर्फ की सीढ़ियां नीचे आती हैं, जिसे देखकर साओ कहता है कि शायद ये बाहर का रास्ता होगा और इसीलिए वो उस रास्ते पर चल पड़ता है। और फिर गाइस इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।